अलो बच्चों कुछ बच्चों ने मुझसे डाउट पूछे हैं कि सर यह कैसे करेंगे चैप्टर वन वर्कशीट फॉर है ना क्वेश्चन नमबर थ्री फाइंड ग्रेटेस्ट नमबर ओफ सिक्स डिजिट्स विच इदा परफेक्ट स्वेट तो ऐसे क्वेश्चन कैसे करत निखाने पर क्या करते हैं इसका सिंप्ली डायक्ट स्कॉर रूट निकालना शुरू कर देंगे और लास्ट मतलब अब पुस्चन यह हो जाएगा कि विच नमबर मस्ट भी सब्ट्रेक्टेट फॉम 99,999,999 को तो यहां से और फिर साइड यह सकते हैं तो 9 नंगयों जाएगा 9 9 plus 9 18 और 99-81, 9-1 8, 9-81, फिर आप यह पूरा पेर कॉपी कर लेंगे, 99 ले लेंगे यहां पर, अब यहां फिर से हमें एक number लिखना है, ठीक है, हम 9 ही लेते हैं यहां भी, ठीक, और क्यों लेते हैं, trial and error, पहले मैं बता चुका हूँ आपको की कैसे करना है trial and error, 9, 9 जा 81, 1, 8 carried, 9, 8 जा 72 and 8, 80, 0, 8 carried, 9 बंजा 9 and 8, 17, subtract करें, 9-1, 8, 9 और 8-7, 1, so this completes, 198 आए हमारे पास, फिर से हम यह वाली पेर भी, कॉपी कर लेते हैं, 99, और यहां चितना हो जाए गा, 9 and 9, 18, 8, 1 carried, 108, 9, 1, 198, अभी भी हम 9 ही लेंगे, है ना, सबसे, क्योंकि यही हमारे पास greatest number होगा, एक 9 यहां के लिखना भूर गिया था, यह वाला आगया हमारे पास, 9, तो कितना होगा हमारे पास, अब होगा, 9, 9 जा 81, 1, 8 carried, 9, 8 जा 72 and 8, 80, 0, 8 carried, 9, 9 जा 81 and 8, 80, 9, 8 carried, 9, 8 carried, 9 जा 9 and 8, 70, okay, again, 9, 9 जा 81, 1, 8 carried, 9 जा 72 and 8, 80, 0, 8 carried, 9, 9 जा 81 and 8, 89, 9, 8 carried, 9 जा 9 and 8, 70, 10, now we will subtract, 9 minus 1, 8, 9 minus 0, 9, 8, we will borrow from here, 18 minus 9, 9, 8 minus 7, 1, so we have, 1, 9, 9, 8 remaining, तो हमें पता है कि अगर इसे हम subtract कर दें, इस given number में से तो जो आएगा, वो perfect square होगा, क्यों, क्योंकि फिर आप perfect square डिकाल रहे होंगे, square root तो यह बचे रही नहीं, So, therefore, since, we write here, since, 1, 9, 9, 8 remains, therefore, we subtract, we subtract to obtain, we subtract to obtain perfect square number, perfect square number, so what is that number? 9, 9, 9, 9, 9, minus 1, 8, 1, 9, 9, 8, 9 minus 8, 1, 9 minus 9, 0, 9 minus 1, 8, 9 and 9, So, therefore, 9, 98,001 is the largest, is the largest 6 digit number, 6 digit number, which is a perfect square, which is a perfect square, okay? So, this way, we can find, अब एक और question ऐसके बाद, जिससे हम अगले वीडियो मों discuss करेंगे, और अब next वीडियो से हम शुरू करेंगे, cubes and cube roots, till then, keep solving.